Hey guys, welcome back to technical analysis basic course, जहां पर आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं RSI होता क्या है, उसको यूज कैसे करते हैं, कैसे चार्ट पे लगाते हैं और उसको यूज कैसे कर सकते हैं ट्रेडिंग के अंदर। साथ में divergences, hidden bullish divergence, hidden bearish divergence, bearish divergence, bullish divergence, ये क्या होते हैं, कैसे इनको आइडेंटिफाई करें। आज का ये वीडियो देखोगे तो इस वीडियो के एंड तक आप खुद RSI और डाइवर्जेंस वगैरह को खुद आइडेंटिफाई कर पाओगे। अब ये crypto इंडिया की जो टेक्निकल सीरीज है, यहां पर प्लीज एक वीडियो पे डिपेंड मत करना अभी कि आज का वीडियो देख ले सब कुछ सीख जाओगे। हाँ, RSI को लेकर सब कुछ सीख जाओगे, लेकिन Technical Analysis एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको अगर आप समझो तो बहुत सारे अलग-अलग टूल्स हैं यहां पर समझने यहां पर जरूरी है। एंड इसी कारण से Technical Analysis क्योंकि आसान भी नहीं है समझना, एंड अगर आप नए हो, आपको एबीसी भी नहीं आता Technical Analysis का, तो यहां पर हम आप लोगों के लिए एक फ्री कोर्स लेके आए हैं जहां पर इस कोर्स में वन बाय वन हर एक टॉपिक को कवर करेंगे और ये केयरफुली पिक्ड टॉपिक्स हैं जो आपको Technical Analysis में बहुत हेल्प करेंगे। और ये अलग-अलग स्ट्रैटेजीज हैं जिनको अगर आप सीख गए बाद में आप मैच करके एक दूसरे के साथ अपनी खुद की ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी यहां पर बना सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर भी हम बात करेंगे RSI के बारे में, एंड ऐसे ही हमने प्रीवियसली यहां पर इस पूरी सीरीज के अंदर कुछ वीडियोस बना रखे हैं, अप्रॉक्सीमेटली 5, जहां पर पहले वीडियो के अंदर हम यहां पर एक्सप्लेन किया है कि Technical Analysis क्या है और क्या ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं है। उसका Trading View जो काफी इंपॉर्टेंट टूल है, आपको Technical Analysis करना है तो यही टूल आप यूज करोगे, तो इसको कैसे यूज करना है यहां पर हमने समझाया है। साथ में सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो ब्रेड एंड बटर होता है Technical Analysis का, वो हमने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। साथ में कैंडल स्टिक्स, हर एक कैंडल छोटी मोटी जो कैंडल दिखती है ना, इनकी स्टोरी होती है और कैसी कैंडल किस तरह से बनी है वो ये बता देती है कि भाई price डंप करने वाली है या पंप करने वाली है। तो ये कैंडल स्टिक्स के ऊपर हमने वीडियो बनाया। और इसके बाद मूविंग एवरेजेस जो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं Technical Analysis में, स्पेशली अगर आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस यहां पर निकालना है तो मूविंग एवरेज को अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस वाले वीडियो में जो सिखाया मैच करके निकालोगे ना, सबसे बेस्ट सपोर्ट रेजिस्टेंस निकालने की स्ट्रैटेजी आपको समझ में यहां पर आ जाएगी। तो हर एक चीज जो है मैच करती है एक दूसरे के साथ। तो इसी कारण से ये जो सीरीज है ना, इस सीरीज के सारे वीडियो अगर आपने नहीं देखे वन बाय वन देखना। इन वीडियोस के अंदर हर वीडियो के बाद एक टेस्ट भी है, खुद करके यहाँ पर ये एनालाइज कर पाए कि भाई कितना सीखे हो वीडियो के अंदर, तो उन सबको पूरा करना और जब वो देख लो तो फिर आप ये आज का जो वीडियो इसको आप देखना। तो सारे वीडियो सीरीज में है, प्लीज मिस मत करना, एक एक करके पूरे के पूरे आप देखो। आ, हमने काफी कोशिश करी है कि आसान तरीके से आपको यहाँ पर समझाएं। अब यहीं पर अगर हम बात करें Technical Analysis, ये जो कोर्स है इसमें हम बिग thank you बोलना चाहेंगे अपने Bitget के लिए, जिन्होंने इस इनिशिएटिव में हमारा साथ दिया है और उन्होंने इस पूरी सीरीज को यहां पर पावर किया है। So a big thank you to Bitget. अब सबसे पहले यहां पर हम बात करें कि RSI होता क्या है, तो RSI का फुल फॉर्म है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। RSI करता क्या है, ये बेसिकली एक मोमेंटम इंडिकेटर है। मोमेंटम इंडिकेटर क्या होता है, तो आपने पेंडुलम देखा होगा, घड़ी होती है ना, घड़ी में ऐसे टक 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 ऐसे करके पेंडुलम मूव करता है। तो पेंडुलम कैसे मूव कर, इधर जा रहा है वापस रिवर्स करके इस साइड तक आएगा, फिर यहाँ से ऐसे मूव करेगा। ये मोमेंटम होता है, राइट। पता है कि भाई ऐसे ही मूव करना है, लेकिन इस तरह से ये मूव करता है। तो वैसे price को लेके RSI जो है मोमेंटम यहाँ पर शो करता है, जहां पर RSI मेजर करता है यहाँ पर स्पीड और price के अंदर जितना मूवमेंट या मोमेंटम यहाँ पर है, और उसके बेसिस पे वो शो करता है यहाँ पर ऐसे एरियाज जहां पर मे बी जो स्टॉक है या crypto है वो या तो बहुत ज़्यादा ओवरबॉट है कि भाई बहुत ज़्यादा खरीद लिया वहां से करेक्शन आ सकता है, या फिर ऐसे लेवल पे जहां पर बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड हो गया, इसके अंदर बहुत ज़्यादा बिक चुका है, डंप हो चुका है, अब यहां से जंप होने की प्रोबेबिलिटी यहां पर आ सकती है। तो ये basically simple in a nutshell RSI की डेफिनेशन यहां पर हो गई, ठीक है। अब RSI की हम बात करें तो RSI दिखता कैसे है, तो RSI बेसिकली इस तरह का दिखता है जहां पर एक आपको ये लाइन देखने को मिलेगी जो आपको दिख रही है बीच में ये पूरी की पूरी। साथ में अगर आप देखोगे यहाँ पर राइट साइड के अंदर आपको ये नंबर्स दिख जाएंगे जो यहाँ पर बेसिकली 0% से लेके यहाँ पर 100% तक के बीच में होगा। तो ये नंबर हैं बस जो मेजर करने के लिए यहाँ पर काम आते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे यूजली अगर आप RSI ये Trading View के ऊपर इसको ऐड कर सकते हो, इसमें आपको कुछ नंबर्स जो हैं वो ध्यान रखने हैं। जब आप बेसिक इसको सेटअप करते हो RSI को, तो यहाँ पर बेसिक जो सेटअप आता है उसके अंदर नंबर होता है 70 से लेके 30 का। तो 70 यहाँ पर टॉप का एरिया हो गया, 30 यहाँ पर बॉटम का एरिया हो गया, और मिडिल एरिया यहाँ पर अगर आप देखोगे वो 50 का बन गया। अब लोग अपने स्वाद अनुसार इसको चेंज करते हैं, कुछ लोग यहाँ पर 60, 40 को भी यूज़ करते हैं, कुछ लोग यहाँ पर 80 20 को भी यूज़ करते हैं, तो अपने अकॉर्डिंग यूज़ करते हैं उनको कितना एरिया वाइज यहाँ पर लेना है। लेकिन आपके लिए अभी स्टार्टिंग में इंपॉर्टेंट यही है कि यहाँ पर डिफॉल्ट आप यूज़ करिए। इनफैक्ट मैं भी डिफॉल्ट ही यहाँ पर यूज़ करता हूँ, मेरे को तो बेस्ट डिफॉल्ट ही लगता है 70 30 वाला यहाँ पर, ठीक। अब ये बेसिकली RSI के शो करता है, जैसे मैंने बताया मोमेंटम शो करता है, तो ये price के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे देखो ऐसे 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 मूव करता रहता है। तो इसमें ये हो जाता है कि जब भी हम 70 के एरिया पे आ जाएंगे ना, ये वाला एरिया, जब भी किसी स्टॉक की या crypto की price इस लेवल के ऊपर 70 के ऊपर, इसका मतलब यहां पर जो वो स्टॉक है वो ओवर बॉट हो चुका है। इसका मतलब ये कि यहां से RSI करेक्ट करके थोड़ा नीचे आना चाहिए एटलीस्ट 50 तक, उसकी प्रोबेबिलिटी हो सकती है, मतलब करेक्शन आ सकता है। सिमिलरली जब price नीचे गिर रही है, यहां पर हम 30 के लेवल पे आ जाते हैं ना, ये वाला एरिया इस 30 के लेवल पे, उसका मतलब ये हो जाता है कि यहां पर स्टॉक या crypto जो है वो ओवर सोल्ड हो चुका है। तो इसका मतलब ये price अगर यहां पर आती है RSI वाइज, तो यहां पर एक बाइंग का यहां से फिर जंप की प्रोबेबिलिटी आ सकती है। और जब हम इस ओवरबॉट एरिया में आ जाए तो एक ऐसा एरिया जहां पर ध्यान रखना है अभी करेक्शन आ सकता है, तो यहां पर अगर आपको सेल करना है तो वो आप प्लान कर सकते हो। तो बेसिकली RSI यही यहां पर शो करता है, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। अब यही Trading View के ऊपर मैं आपको शो करता हूं कैसे RSI को ऐड करना, थोड़ा सा यही एग्जांपल फिर से आपको एक्सप्लेन करने की। अब जैसे यहां पर मैंने Trading View को ओपन कर लिया है, अब इस Trading View के ऊपर मेरे को RSI ऐड करना है, तो यहां पर मैं इंडिकेटर्स के ऊपर जाऊंगा और यहां पर लिखूंगा RSI। तो ये देखिए ये आ गया रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, तो इसके ऊपर मैं यहां पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब यहां पर ये RSI क्या शो कर रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर हम ओवरसोल्ड वाले एरिया देखते हैं, तो देखो ये 30 का लेवल है, 30 के लेवल पे यहाँ से बाउंस होने की प्रोबेबिलिटी आ सकती है। और वही चीज आपको शो करता हूँ, जैसे, जैसे हम यहाँ पर 30 के लेवल पे है, चलिए यहाँ पर हम देखते हैं मार्च 23 का एरिया देख लेते हैं, ठीक है, ये मार्च 23 का एरिया देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे हम 30 के पास में आ गए थे, 31 का एरिया था, अब इस लेवल पे आए, किया क्या, देखो आप बाउंस कर गया, ठीक है, बाउंस किया। अब देखो ऊपर गए हम 70 के लेवल पे आ गए, देखो 70 का लेवल, 70 के लेवल के आने के बाद हुआ क्या, देखो ये करेक्शन का लेवल थोड़ा सा यहाँ पर आ गया, price फिर से नीचे गिरी, RSI कहाँ पर आया, ये देखो 30 के लेवल पे आ गया। उसके बाद क्या हुआ, price में देखो बाउंस आया, price फिर से यहाँ। सिमिलरली फिर आगे जब ये करेक्शन आया तो यहाँ पर इस बार RSI लेवल जो और नीचे गिर गया 20 पे आ गया, तो 20 पे आ गया तो उसके बाद हुआ क्या, price में अगर आप देखोगे यहाँ से फिर से थोड़ा बहुत जंप आया, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं आया, लेकिन स्टिल यहाँ पर हम 1500 से कम से कम 1700 तक चले गए। फिर से यहाँ पर करेक्शन हो गया, हम यहाँ पर 30 पे आए, 30 के बाद हुआ क्या, फिर से यहाँ पर अगर price देखोगे आप 1500 से लेके यहाँ पर 1700 के करीब 200 डॉलर का price जंप जो है वो यहाँ पर आ गया था, ठीक है। अब ऐसे आगे और अगर हम मूव करते हैं, यहाँ पर हम गए ये 70 के लेवल के ऊपर यहाँ पर आ गए, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला, 2100 से गिर के हम यहाँ पर 1900 पे, मतलब 200 डॉलर का डंप जो है फिर से यहाँ पर आ गया। सिमिलरली अगर आप देखोगे इधर आगे हम देख लेते हैं थोड़ा सा, इधर अगर हम देखेंगे ये देखिए 70 को क्रॉस करके हम ऑलमोस्ट यहाँ पर 84 तक चले गए थे, है ना। ये ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है कि 70 पे आके रुक जाएगा, ये डिपेंड करता है, कई बार 80 भी जा सकता है, 90 भी जा सकता है, 96 भी जा सकता है, ठीक है। लेकिन एक आइडिया मिल जाता है कि अच्छा ये एरिया है तो ये अब ओवर बॉट वाला एरिया आ रहा है कि मतलब लोग बहुत ज़्यादा बाय कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो हम इस एरिया पे आ गए, ठीक है, क्रॉस तो देखो यहीं पर कर दिया था हमने, लेकिन फिर भी यहाँ पर बढ़ते रहे बढ़ते रहे, ये ओवर बॉट वाला एरिया था। फाइनली क्या हुआ, देखो ये करेक्शन का लेवल आ गया, ठीक है। तो इस पर देखो आप इधर यहाँ पर देखो थर्टी के लेवल पे है, थर्टी के लेवल पे आगे गिर के, ठीक है, ये वाला एरिया हो गया। उसके बाद हुआ क्या, देखो जंप आ गया, यहाँ पर हम चले गए ट्वेंटी एट हंड्रेड डॉलर्स से थर्टी फाइव हंड्रेड डॉलर्स। अब यहाँ पर फिर से नीचे गिर के आ गए, ये देखो हम ट्वेंटी की ट्वेंटी वन के लेवल पे आए, ये देखो जंप आ गया, हम ट्वेंटी वन हंड्रेड से लेके यहाँ पर ट्वेंटी एट हंड्रेड डॉलर्स तक चले गए। तो इस तरह से मतलब आप एनालाइज कर सकते हो कि जब भी RSI वाइज हम ऐसे नीचे वाले एरिया में है ना, तो ये एरिया जहाँ पर थोड़ा सा देखना है मेरे को कि क्या यहाँ पर से बाउंस की प्रोबेबिलिटी आ सकती है कि नहीं आ सकती। और जब ओवर इस 70 के ऊपर चले जाते हैं तो यहाँ पर केयरफुल होना चाहिए कि करेक्शन का लेवल आ सकता है, लेकिन ये ध्यान रखना जरूरी नहीं है कि 70 पे ही आए, वो कई बार 80 पे भी आ सकता है, 90 पे भी आ सकता है। अब ये कैसे एनालाइज करोगे कि भाई कौन से लेवल पे आएगा, उसके लिए ये बाकी चीज़ें जो सिखा रखी है ना, support, resistance, candle stick, moving averages, ये हेल्प, ठीक है। और अब थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर मैंने ये bitcoin का चार्ट ले लिया। अब देखो bitcoin हम बात करते हैं कहाँ पर बाय करना चाहिए, कहाँ पर बाय करना चाहिए। देखो आपको एग्जाम्पल शो करता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। अब ये RSI यहाँ पर निकाल रखा है मैंने। bitcoin का बॉटम देखो जब भी हुआ है, कब हुआ है, हम ये थर्टी का लेवल देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर चले गए जनवरी 2015, देखो हम थर्टी के लेवल पे यहाँ पर आ गए थे, ठीक है, थर्टी के लेवल के नीचे आ गए थे। ये एरिया था जहाँ पर bitcoin की price थी यहाँ पर हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर्स। उसके बाद हुआ क्या, देखो price ऊपर चली गई, ठीक है। उसके बाद भाई आए नहीं नीचे, हम आए नहीं, फाइनली कब नीचे आए यहाँ पर दिसंबर 2018 के अंदर। जब हम यहाँ पर दिसंबर 2018 के अंदर फिर से 30 के लेवल के नीचे आए तो यहाँ पर देखो आप price कहाँ पर थी, 3100 पे, और उसके बाद हुआ क्या, price देखो यहाँ पर जंप कर गई। फिर से देखो हम यहाँ पर नीचे आते, ऑल दो थर्टी पे तो नहीं आई, ये ऑलमोस्ट थर्टी थ्री पे था, लेकिन जंप ही आ गया, लेकिन बेस्ट वैसे थर्टी का रहता है। आगे मूव करते हैं 2022 का टाइम नेक्स्ट, यहाँ पर अगर आप देखोगे देखो फिर से थर्टी के नीचे आ गए, थर्टी के नीचे यहाँ पर आए ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव। उसके बाद हुआ क्या, यहाँ पर price देखो जंप हो गई, ये बुल मार्केट चल रहा है। तो इससे आप जो है ना एक आइडिया लगा सकते हो ऐसे बाइंग सेलिंग एरिया देखने का। लेकिन इसमें आप ये ध्यान रखना, जब मैं RSI की बात कर रहा हूँ तो RSI बड़े टाइम फ्रेम में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, छोटे टाइम फ्रेम में ना थोड़ा इस लेवल पे ऐसे देखना वो सही नहीं रहता, या तो आप वन डे में देखना या वीकली में देखना या मंथली में देख सकते हो तो वो थोड़ा बेटर रहता है। शॉर्टर टाइम फ्रेम क्या होता है, छोटा होता है तो बहुत जल्दी चेंज हो जाता है, तो इतना रिलायबल वो है ना इस पर नहीं रहेगा। तो ऐसे आप थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हो बड़े टाइम फ्रेम में अगर आपको यहाँ पर देखना है, या किसी लेवल पे कोई crypto को आप देखते हो जिसमें बिलीव करते हो उसको बाय करना है तो थर्टी का लेवल देख लो कि जब भी यार वीकली चार्ट में थर्टी के लेवल पे अगर हम आते हैं ना तो थोड़ा सा बाय कर सकता हूँ वहाँ पर, मैं थोड़ा सा एक्यूमुलेट कर सकता हूँ, ऐसे प्लानिंग कर सकते हो, डीसीए वीसीए करना है तो ठीक है। अब ये तो बात हो गई RSI की। आई होप यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि RSI में कैसे ये ओवर बॉट ओवर सोल्ड वाला एरिया देख लिया। ओवर बॉट वाला एरिया कौन सा है, सेवेंटी के ऊपर, लेकिन वहां पर आपको ध्यान रखना है डजंट मीन सेवेंटी का लेवल ऐसा है कि सेवेंटी पे आ गया तो गिरेगा ही गिरेगा, वो सेवेंटी से लेके एट्टी नाइंटी तक भी जा सकते हैं। वहां पर आपको फिर ये एनालाइज करना है support resistance, moving averages, candle stick को लगा के जो और सिखाया इस कोर्स में, उसको देख के कि कौन से एरिया तक जा सकता है। लेकिन बस एक इंडिकेशन हो जाता है कि सेवेंटी के ऊपर के चले गए हैं तो केयरफुल होना चाहिए, यहाँ से कहीं पर भी करेक्शन आ सकता है सेवेंटी से नाइन्टी के बीच में, तो आई हैव टू सी कौन से एरियाज हो सकते हैं जहां पर रिजेक्शन आएगा। सिमिलरली जब यहाँ पर ओवरसोल्ड की एरिया की बात आती है तो जब हम थर्टी के नीचे चले गए तो वहां पर आपको देखना है कि कौन सा ऐसा एरिया है, मतलब थर्टी के नीचे जैसे ही हम आ गए कौन सा ऐसा एरिया जहां पर सपोर्ट वगैरह बन रहा है, मूविंग एवरेजेस वगैरह आ रहे हैं, तो यहां पर मेरी बाइंग की अपॉर्चुनिटी यहां पर बन सकती है ना। तो RSI पे ऐसे नहीं, ये मत सोच लेना भाई RSI आ गया तो मुझे और कुछ सीखना ही नहीं है Technical Analysis में, बस RSI से सब कुछ कर लूंगा, वैसा मत करना। Technical Analysis में ज्यादातर लोग गलती ये करते हैं, एक चीज सीख के सोचते हैं मैं सब कुछ सीख गया। Technical Analysis में बहुत सारी चीजें हैं और वही एक बार एक के बाद एक आपसे हम सिखा रहे हैं, उन सारी चीजों को कंबाइन करके यूज करोगे ना, कैंडल स्टिक को यूज करो, सपोर्ट रेजिस्टेंस को यूज करो, मूविंग एवरेजेस को यूज करो और फिर ये RSI डाइवर्जेंस को यूज करो, इनका कॉम्बिनेशन लगाओगे तब बेटर वो वर्क करेगा। एक चीज को यूज करके काम नहीं करेगा, फिर चाहे वो सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गया, चाहे कैंडल स्टिक हो गया, मूविंग एवरेज हो गया, सबको मिक्स करके करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, क्योंकि ज्यादातर लोग क्या शॉर्टकट लेते हैं, एक चीज से सीख लूं एक इंडिकेटर मिल जाए, वो कभी काम नहीं करेगा, बस लक्की हो जब तक चलेगा, ठीक है। अब आई होप यहाँ पर आप समझ गए होंगे RSI को लेके ओवरबॉट ओवरसोल्ड एरियाज कैसे होते हैं, कैसे उनको आइडेंटिफाई करना है और ये RSI इंडिकेटर भी कैसे ऐड यहाँ पर करना है। अब नेक्स्ट मूविंग ऑन, RSI को लेके सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज जो होती है वो होती है डाइवर्जेंस, और वो मैं आपको सिखाऊंगा कि डाइवर्जेंस होती क्या है। तो एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इथीरियम का चार्ट यहाँ पर ओपन कर रखा है और इथीरियम के चार्ट में नॉर्मली आप जब चार्ट देखते हो तो आप चार्ट पे क्या देखते हो, आप ये देखते हो कि अरे हाँ price ऊपर चली गई, अच्छा बुलिश होगा, अरे price नीचे चली गई तो बेरिश हो रहा है, अरे price ऊपर चली गई बुलिश हो गया, ठीक है। लेकिन कई बार होता ये कि कैंडल जो है ना शो तो कुछ और करती है, price जा रही होती है ऊपर, लेकिन बैकग्राउंड में ऐसी कोई चीज हो रही होती है जो इंडिकेशन दे रहा होता है कि price नीचे गिरने की प्रोबेबिलिटी है, लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए ऊपर जा रही है। एंड यही चीज हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कहीं हमको बेवकूफ तो नहीं बनाया जा रहा है यहाँ पर मार्केट को कैंडल्स में तो ऊपर पंप करके, उस पर काम आता है यहाँ पर RSI. जो RSI यहाँ पर शो करता है अलग अलग डाइवर्जेंस। इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। आप ये जो कैंडल स्टिक है ना, इन कैंडल स्टिक्स को मान लीजिए ये हस्बैंड, ये है पति, ठीक है, और ये RSI जो है ना ये है वाइफ, मतलब पत्नी।
अब ये हस्बैंड और वाइफ जो है ना, मतलब ये कैंडल जो है और ये RSI जो है, ये दोनों के दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, पति पत्नी हैं, तो इनको साथ में मूव करना चाहिए, मतलब साथ में हाथ पकड़ के चलेंगे। price नीचे जा रही है तो ये RSI भी नीचे जाएगा, price ऊपर जाएगी तो ये, ये RSI भी ऊपर जाएगा, वापस नीचे आएगी तो मतलब साथ में चलने चाहिए। price ऐसे जा रही है तो RSI भी ऐसा जाएगा, price नीचे गिरी तो RSI भी, मतलब साथ हाथ पकड़ के। पति पत्नी के बीच में झगड़े तो यहाँ पर होते ही हैं, तो कई बार ऐसा हो जाता है कि यहाँ पर झगड़े होते हैं। अब जब वो झगड़े होते हैं तो यहाँ पर RSI जो है, ये पत्नी जो है वो रूठ जाती है, और रूठ जाती है, हाथ छोड़ देती है, बोलती है भाई तू जा, मेरे को तेरे से बात ही नहीं करनी। अब पत्नी कहीं पर भी आ सकती है, वो पीछे के डायरेक्शन में चले जाए, वो आगे के डायरेक्शन में चले जाए, अब इन दी एंड कुछ भी कर सकती है वो यहाँ पर, ठीक है। तो जब ये झगड़ा होता है ना, तो वो झगड़ा एक इंडिकेशन यहाँ पर होता है कि इन दी एंड कुछ गड़बड़ यहाँ पर हो गई है। अब देखो इन दी एंड यहाँ पर झगड़ा हो तो गया, अब गलती किसी की भी हो, एंड में यहाँ पर पति है जिसको कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर करना पड़ेगा, उसी को आके सॉरी बोलना पड़ेगा। तो price कहीं ना कहीं वापस आएगी और आके पत्नी से बात करेगी और बोलेगी कि भाई RSI से कि यार सॉरी गलती हो गई, मेरी गलती थी, माफ़ कर दो मुझे। फिर पत्नी बोलेगी हाँ ठीक है वो बेबी या या या, फिर साथ में हाथ पकड़ लेंगे, फिर साथ में चलेंगे, एक दूसरे के साथ चलने लग जाएंगे। तो बेसिकली यही इनका पति पत्नी का रिलेशनशिप है। यहाँ पर कैंडल स्टिक का जो पति है और RSI जो है ये पत्नी यहाँ पर है, और जब भी इनका झगड़ा होता है हाथ छोड़ देते हैं, और जब ये मिसमैच होता है उसको हम डाइवर्जेंस बोलते हैं। तो ये डाइवर्जेंस शो करता है कि भाई पति पत्नी के बीच में झगड़ा यहाँ पर हो गया, ठीक है। एग्जाम्पल आई होप इससे आपको समझ में आ गया हो तो कैसे इन दोनों का रिलेशन यहाँ पर है। अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन अगर हम बात करें कितने तरह के डाइवर्जेंस होते हैं, तो बेसिकली तो चार होते हैं, बुलिश डाइवर्जेंस, बेरिश डाइवर्जेंस, फिर होता है हिडन बुलिश डाइवर्जेंस, फिर होता है हिडन बेरिश डाइवर्जेंस। लेकिन जब बुलिश डाइवर्जेंस और बेरिश डाइवर्जेंस की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर भी अलग अलग लेवल्स आते हैं बेस्ड ऑन किस तरह का मूवमेंट है। जैसे आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग, मीडियम, वीक, और फिर ये हिडन तो नॉर्मली रहता है, ठीक है। अब यहीं पर अगर आप देखोगे ये हमने एक चीट शीट बनाई है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। मैं तो एडवाइस ये करूंगा इसको डाउनलोड करो, प्रिंट आउट निकालो, सामने दीवार पे चिपका लो इसको, ताकि बार बार आप देख पाओ, ताकि आपको जब तक पूरा डीपली याद नहीं हो जाता एटलीस्ट आप रेफरेंस के लिए इसको देख के आइडिया लगा सकते हो कि अरे कौन सा डाइवर्जेंस यहाँ पर जो है वो बन रहा है, ठीक है। अब ये चार्ट जो है ये आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे इसके अंदर अगर आप देखोगे टॉप पे जो है ना ये कैंडल्स हैं, ये कैंडल्स का मूवमेंट दिखा रहा है, कैंडल कैसे मूव कर रहा है, मतलब बेसिकली हमारा पति जो है बेचारा वो यहाँ पर है ये, और उसके नीचे अगर आप देखोगे ये RSI है जहाँ पर हमारी ये पत्नी जी जो है वो यहाँ पर है, सेम यहाँ पर है, इधर भी सेम ही है, ये ऊपर पति है, कैंडल्स है, कैंडल्स, नीचे यहाँ पर RSI हो गया मतलब पत्नी हो गया, ठीक है। तो बेसिकली ये तो बुलिश डाइवर्जेंस के अंदर जब ऐसा होगा कि price इस तरह से नीचे की तरफ मूव कर रही है, जहां पर आप देख सकते हो ये देखो ये लोअर पॉइंट था, उसके बाद price का और एक लोअर पॉइंट बना, तो देखो ये नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जब हम RSI को देखेंगे तो RSI क्या कर रहा है, देखो यहाँ पर आया ये लोअर पॉइंट था, अब पति के अकॉर्डिंग कैंडल के अकॉर्डिंग यहाँ पर भी लोअर पॉइंट बनना चाहिए था, अगर वो बनता तो नॉर्मल होता, लेकिन वो नहीं बना। यहाँ पर पॉइंट जो है ये देखो हाई बन गया ऊपर की तरफ, तो ये देखो मिसमैच हो गया, इसका मतलब झगड़ा हो गया भाई, साथ में चल रहे थे, हाथ छूट चुका है, झगड़ा हो चुका है। तो ये बुलिश डाइवर्जेंस जो है वो बेसिकली यहां पर बन जाती है।
अब यहीं पर अगर हम बेरिश डाइवर्जेंस की बात करेंगे तो बेरिश डाइवर्जेंस में यहाँ पर आप एग्जांपल देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर कैंडल जो है देखिए ये ऊपर की तरफ गई, ये एक हाई पॉइंट बना, नीचे आई, फिर एक और हाई पॉइंट बना है जो पिछले हाई पॉइंट से ऊपर था, ये देखो ऊपर की तरफ हम चले गए, ठीक है, ये कैंडल्स हो गई। अब यहीं पर अगर हम यहाँ पर पत्नी को देखेंगे, RSI को देखेंगे, तो RSI देखो यहाँ पर ऊपर गया था, इसके अकॉर्डिंग ऊपर गया था यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर झगड़ा हो गया, नीचे गए तो भाई उतना ऊपर नहीं आई जितना ऊपर यहाँ पर ये कैंडल थी। ये देखो ये वाली कैंडल इससे ऊपर थी, लेकिन RSI तो नहीं आया यहाँ पर। तो ये देखो ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, मतलब भाई झगड़ा हो चुका है, अब कुछ ना कुछ कलेश होने वाला है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये बुलिश डाइवर्जेंस होती है और ये बेरिश डाइवर्जेंस होती है, और इसमें अलग अलग लेवल हो सकते हैं। जैसे आप कैंडल को मैच कर सकते हैं, कैंडल अगर इस तरह की बनी है, यहाँ पर ये इस तरह की बनी है, RSI ऐसा बना है तो ये मीडियम हो गया। अगर यहाँ पर कैंडल इस तरह से बनी है, RSI ऐसा बना है तो ये वीक बन गया। सिमिलरली बेरिश में भी सेम चीज़ आप देख सकते हो। तो ये आप खुद इसको स्टडी करके आप एनालाइज कर सकते हो, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया, ठीक है। तो ये तो हो गए बुलिश और बेरिश डाइवर्जेंस। अब यहीं पर दो और डाइवर्जेंस है जो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, वो यहाँ पर हो जाती है हिडन बुलिश और हिडन बेरिश। इसमें भी अगर आप देखोगे इसमें पैटर्न जो है थोड़े से डिफरेंट हो जाते हैं। जहां पर अगर आप देखोगे price वाइज देखो, पहले हम नीचे आए, यहाँ पर लोअर पॉइंट बन गया, फिर ऊपर गए, फिर यहाँ पर नीचे आए, ये लोअर पॉइंट बन गया, ठीक है, इस तरह से। लेकिन RSI को देखोगे फिर से यहाँ पर मिसमैच कर रहा है, जहां पर RSI नीचे आया, देखो ये लोअर पॉइंट बन गया, इसके अकॉर्डिंग ऊपर गए नीचे आए, जब नीचे आए तो ये देखो नीचे का पॉइंट बन गया, यहाँ पर तो ऊपर का पॉइंट था, यहाँ पर हमारा नीचे का पॉइंट बन गया। तो ये यहाँ पर हिडन बुलिश डाइवर्जेंस बन जाती है। सिमिलरली अगर हम नीचे आएंगे यहाँ पर हिडन बेरिश डाइवर्जेंस में, तो यहाँ पर देखो ऊपर का पॉइंट बना, ये बन गया, ठीक है, यहाँ पर भी ऊपर का पॉइंट बन गया, सेम है, साथ में चल रहे हैं हाथ पकड़ के। अब यहाँ पर नीचे आए और जब ऊपर गए तो यहाँ पर ये देखो पॉइंट जो है ये प्रीवियस पॉइंट से नीचे की तरफ बन गया, लेकिन RSI को अगर आप देखोगे जब ये ऊपर की तरफ आया तो ये पॉइंट जो है ये प्रीवियस पॉइंट से ऊपर बन गया। तो इस कारण क्या यहाँ पर हुआ, यहाँ पर फिर से जो है झगड़ा हो चुका है, ठीक है, झगड़ा हो गया, कलेश हो चुका है, इसका मतलब हिडन बेरिश डाइवर्जेंस बन गई है। अब I know ये थोड़ा सा हैंडफुल है, इसी कारण से मैंने आपके लिए चीट शीट बना रखी है। तो इसको आप, मैं जैसा बोल रहा हूँ, डाउनलोड करके प्रिंट करके चिपका लो सामने और फिर ढूंढो, चार्ट खोलो, ढूंढो कहाँ पर बन रही है, कौन सी डाइवर्जेंस बन रही है, क्या बन रही है। जितना प्रैक्टिस करोगे ना उतना ज़्यादा समझ पाओगे और फिर आने वाले टाइम पे ऐसा नॉर्मल हो जाएगा, ये चार्ट देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे देखोगे और बोलोगे ओ अच्छा hidden bullish divergence, hidden bearish, अच्छा बेरिश बुलिश, ठीक है, तो इसको आप देख लेना। तो ये आइडिया देता है कि जब भी ये होता है ना बुलिश डाइवर्जेंस, मतलब जैसे जब ये पैटर्न बन रहा है, ये वाले ऊपर वाले, price जंप होने की प्रोबेबिलिटी बन रही है, यहाँ पर झगड़ा हुआ है, कलेश हुआ है, price ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर है। जब ऐसे पैटर्न बनने लग जाए समझाना अरे फिर से कलेश हो गया, लेकिन इस बार जो है price नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बन रही है। तो इस अकॉर्डिंग यहाँ पर जो डाइवर्जेंस है उनको आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। अब यही चीज जो है मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ और थोड़ा सा आपको एग्जांपल शो करता हूँ कैसे ये यहाँ पर वर्क करते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पर इथीरियम का चार्ट ओपन कर रखा है, अब इथीरियम में अगर आप देखोगे यहाँ पर ये price वाइज देखो आप कैसे मूव कर रहे हैं। हम price वाइज यहाँ पर ऐसे मूव कर रहे हैं कि हम नीचे की तरफ जा रहे हैं बार बार। देखो यहाँ पर नीचे थे, फिर यहाँ पर नीचे थे, फिर यहाँ पर नीचे थे। अब जब ये मूवमेंट हो रहा है, अगर हम यहाँ पर RSI के साथ, पत्नी के साथ मैच करेंगे तो देखो पत्नी क्या कर रही है यहाँ पर, पहले तो नीचे था, ये वाला पॉइंट और नीचे होना चाहिए था, लेकिन ये तो ऊपर बन गया। उसके बाद ये पॉइंट और इससे नीचे होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर देखो आप ऊपर बन गया। तो यहाँ पर ये जो बन रहा है, अगर आप देखोगे ये हमारा बुलिश डाइवर्जेंस बन रहा है, जहां पर देखो कैंडल तो नीचे की तरफ यहाँ पर मूव कर रही है, लेकिन RSI ऊपर की तरफ बन रहा है। इसका मतलब ये कि कलेश हुआ है और price जंप होने की प्रोबेबिलिटी हो सकती है। और उसके बाद देखो आप हुआ क्या price में, price यहाँ पर ऊपर की तरफ जंप कर गई। तो इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन हम आगे मूव करते हैं, तो इधर देखते हैं। तो यहाँ पर देखो आप, अब यहाँ पर क्या हुआ है, ये देखो price जो है यहाँ पर इस पॉइंट पर चली गई, ठीक है। RSI को देखेंगे तो हाँ भाई RSI भी इस पॉइंट पे यहाँ पर चला गया। उसके बाद price नीचे है, फिर से ऊपर की तरफ गई, यहाँ पर देखो price ऊपर के पॉइंट पे आ गई, तो यहाँ पर price क्या है ऊपर की तरफ चली गई। लेकिन RSI को देखोगे आप, देखो RSI कहाँ पर गया है, नीचे के पॉइंट पर, मतलब नीचे की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पर अब ये क्या बन गया, ये हमारा बन गया बेरिश डाइवर्जेंस। देखो तो यहाँ पर कैंडल तो ऊपर की तरफ जा रही है, लेकिन RSI नीचे की तरफ जा रहा है। जो आप चार्ट में यहाँ पर देख सकते हो, देखो कैंडल ऊपर की तरफ जा रही है, RSI नीचे की तरफ जा रहा है। तो उससे क्या हुआ, बेरिश डाइवर्जेंस बन रही है, मतलब price करेक्शन यहाँ पर आ सकता है। और आप देख सकते हो जो price का करेक्शन है, यहाँ से हम गिर के यहाँ पर नीचे की तरफ आ गए। अच्छा, यहाँ पर इन डाइवर्जेंस में एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि जब भी करेक्शन का लेवल आएगा, आप देखोगे कि भाई किस लेवल तक हम जा सकते हैं। तो जब भी जैसे बुलिश डाइवर्जेंस यहाँ पर बन रहा है ना, तो आपको क्या करना है, जहां पर ये डाइवर्जेंस बनना स्टार्ट हुआ है, वो जो कैंडल है उस कैंडल का टॉप का एरिया कौन सा था, तो जैसे ये वाला एरिया हो गया, तो ये एरिया का टारगेट हो जाएगा। तो अगर यहाँ पर ये डाइवर्जेंस बन रही है तो यहाँ पर अगर जंप आएगा तो आपको ये समझना है कि जंप यहाँ तक आ सकती है, आने में इससे ऊपर भी चला जाएगा, लेकिन एक नॉर्मल आइडिया आप ये लगा सकते हो कि इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आ जाएगा। सिमिलरली जब ये बेरिश डाइवर्जेंस बनी तो कहाँ से बननी स्टार्ट हुई, देखो यहाँ से बननी स्टार्ट हुई, यहाँ से बननी स्टार्ट हुई। इसका मतलब ये कि यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ये बन जाएगी कि price का करेक्शन आएगा, तो यहाँ पर जो एरिया बन जाएगा वो एरिया ये वाला एरिया हो जाएगा, ये वाला बेसिकली ये। और ये एरिया आपको नॉर्मली ऐसा भी निकाल सकते हो, जैसे कि जो रेफरेंस के लिए दे रहा हूँ, ये एरिया ऐसा भी जाएगा, यहाँ पर आपको सपोर्ट निकालना पड़ेगा। जैसे अगर आप देखो ये सपोर्ट का लेवल भी बन रहा है, देखो बार बार यहाँ पर price आके बाउंस बनती है, तो उस अकॉर्डिंग तो सपोर्ट का एरिया हो गया, कैंडल देख सकते हो और मूविंग एवरेज लगा सकते हो। लेकिन एक रफ आइडिया जहां से स्टार्ट हो रहा है ना वो वाला एरिया और उसके नीचे अगर यहाँ पर नीचे सपोर्ट नहीं होता तो और नीचे के लेवल के चांसेस हो सकते हैं, तो उस अकॉर्डिंग आप एनालाइज जो है यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। अब यहीं पर एक और एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे अभी यहाँ पर हम देखेंगे ये हमारा एक बेरिश डाइवर्जेंस तो बनी गया, तो उस बेरिश डाइवर्जेंस में उसके बाद देखो करेक्शन जो है इस लेवल पे यहाँ पर आ गया। अब उसके बाद price जो है फिर से यहाँ पर जंप करी, जंप करी तो देखो हम इस लेवल पे आए, तो फिर से देखो कैंडल क्या ऊपर की तरफ बनी, लेकिन RSI को देखेंगे तो RSI में देखो ये वाला पॉइंट जो है इस वाले पॉइंट से नीचे है, तो फिर से क्या हुआ, फिर से बेरिश डाइवर्जेंस बन गया। अब करेक्शन आएगा कौन से लेवल तक आएगा, तो हमारा स्टार्ट यहाँ से हुआ था, तो ये वाला एरिया जो है इसको हम देखेंगे कि इस लेवल तक का करेक्शन हमारा आ सकता है, तो करेक्शन देखो इस लेवल तक यहाँ पर आ गया। तो इस अकॉर्डिंग आप बेरिश डाइवर्जेंस को यहाँ पर देख सकते हो। और फिर से एक और बुलिश डाइवर्जेंस आपको दिखा देता हूँ। आप देखो जैसे ये बेरिश डाइवर्जेंस यहाँ पर बनी, करेक्शन का लेवल आया। अब जैसे यहाँ पर करेक्शन हुआ तो हम इस लेवल पर यहाँ पर आ गए, ठीक है। अब इस लेवल के बाद जब हम ऊपर गए, यहाँ पर बेरिश डाइवर्जेंस बनी थी, price फिर से नीचे आई, तो उसके बाद हम इस लेवल पे आ गए। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, ये देखो कैंडल ऊपर की तरफ थी, लेकिन यहीं पर अगर हम RSI का लेवल देखेंगे तो जब कैंडल यहां पर थी, देखो RSI कहां पर था, यहां पर, अब जब हम यहाँ पर बाउंस करके ऊपर आए तो ये ऊपर है, तो हमारा ऊपर कहीं पर यहाँ पर RSI होना चाहिए था, लेकिन RSI कहाँ पर है, देखो नीचे की तरफ है। तो यहाँ पर RSI फिर से कलेश हो गया। यहाँ पर कलेश कौन सा हुआ है, यहाँ पर बुलिश डाइवर्जेंस वाला, तो price ऊपर जा सकती है। तो उसके बाद हुआ क्या, देखो price ऊपर की तरफ चले गए। तो इस तरह से यहाँ पर आप जो बुलिश डाइवर्जेंस से बेरिश डाइवर्जेंस जो है उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। आप खुद देख सकते हो यहाँ पर किस तरह से ये वर्कआउट कर रहा है, राइट। तो इस तरह से आप इसको देख सकते हो। तो ये तो बुलिश डाइवर्जेंस हो गए और बेरिश डाइवर्जेंस हो गए। अब यहाँ पर दो और मैंने आपको बताए थे, hidden bullish divergence, hidden bearish divergence, तो उसका भी आपको एग्जाम्पल मैं चार्ट पे शो कर देता हूँ। अब जैसे सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं हिडन बेरिश डाइवर्जेंस, तो उसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं करंटली कैंडल जो है वो यहाँ पर बन रही है। उसके बाद कैंडल के अंदर करेक्शन आया तो हम यहाँ पर जो नेक्स्ट कैंडल है वो लोअर कैंडल यहाँ पर बन गई। लेकिन यही चीज़ अगर हम RSI में देखते हैं तो RSI में आप देख सकते हो यहाँ पर थे हम, लेकिन उसका जब करेक्शन होकर ऊपर की तरफ आए तो ये RSI जो है ऑलमोस्ट सेम लेवल पे या थोड़ा सा ऊपर के लेवल पे यहाँ पर आ गया। तो उस अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे डाइवर्जेंस के अंदर यहाँ पर हो क्या रहा है, पहले ऊपर थी कैंडल, फिर कैंडल नीचे बनी, RSI नीचे था, फिर ऊपर बना। यही चीज़ अगर आप यहाँ पर देखोगे, कैंडल ऊपर थी, नीचे बनी, RSI नीचे था लेकिन ऊपर बन गया, तो ये हिडन बेरिश डाइवर्जेंस बन गई। एंड उसके बाद हुआ क्या, अगर आप देखोगे price जो है यहाँ पर कोलैप्स कर गई। आइडली लेवल जो है वैसे इतना होना चाहिए था यहाँ तक कि ये वाला टारगेट होता, लेकिन price उससे और नीचे की तरफ यहाँ पर चली गई। तो ये हिडन बेरिश डाइवर्जेंस हो गया। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम हिडन बुलिश डाइवर्जेंस को देख लेते हैं। तो हिडन बुलिश डाइवर्जेंस के लिए होता क्या है कि जैसे बेरिश में तो हम क्या देख रहे थे, ये ऊपर के पॉइंट देख रहे थे कि ऊपर से कहाँ से कहाँ गए, ऊपर कहाँ से कहाँ गए। हम हिडन बुलिश के अंदर नीचे के पॉइंट्स देखेंगे। तो नीचे के पॉइंट्स में अगर हम देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे पहले ये पॉइंट यहाँ पर बना, उसके बाद price ऊपर की तरफ गई, फिर से जब करेक्शन हुआ तो ये पॉइंट जो था ये प्रीवियस पॉइंट से ऊपर की तरफ यहाँ पर बना कैंडल का। अब यही चीज़ RSI में देखेंगे तो RSI देखिए यहाँ पर था जब इस पॉइंट पे हम आए। अब आइडली ये देखिए कैंडल ऊपर थी तो RSI भी ऊपर होना चाहिए था, लेकिन RSI कहाँ पर था, वो नीचे की तरफ था। तो यहाँ पर क्या हुआ, कलेश हो चुका है, तो ये यहाँ पर हिडन बुलिश डाइवर्जेंस जो है वो बन गया। चीट शीट में अगर हम देखेंगे, देखिए कैंडल नीचे थी, नेक्स्ट कैंडल ऊपर बनी, RSI यहाँ पर था लेकिन RSI नेक्स्ट लोअर बना। वही चीज़ आप देख सकते हो, कैंडल यहाँ पर नीचे थी, नेक्स्ट कैंडल ऊपर बनी, RSI यहाँ पर था लेकिन नेक्स्ट RSI नीचे बना। तो ये हिडन बुलिश डाइवर्जेंस जो है वो यहाँ पर बन गई। तो कुछ इस तरह से RSI यहाँ पर वर्क करता है और आप उनकी डाइवर्जेंस जो है यहाँ पर RSI के मूवमेंट को कैंडल के मूवमेंट से मैच करके यहाँ पर निकाल सकते हैं कि बुलिश है या बेरिश यहाँ पर है। अब यहीं पर RSI जो है वैसे आप Trading View के ऊपर तो ऐड कर ही सकते हैं, लेकिन साथ में यहाँ पर आप एक्सचेंज के ऊपर भी यूज कर सकते हैं। जैसे Bitget के ऊपर भी अगर आप जाएंगे यहाँ पर भी आपको जो चार्ट है वो दिख जाएगा। तो जैसे अगर आपको Trading View यूज नहीं करना है, आप यहीं पर करना चाहते हैं, तो यहाँ पर भी आपको इंडिकेटर्स के लिए इधर आप जाएंगे तो यहाँ पर यूल सी इंडिकेटर्स का ऑप्शन है एंड इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप RSI लिख सकते हैं, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, तो यहाँ पर भी आ जाएगा। तो इससे अगर आपको ट्रेडिंग करते वक्त ही यहाँ पर देखना है, अलग से आपको Trading View के चार्ट में नहीं जाना, तो ऐसे आप यहाँ पर भी कर सकते हैं Bitget के ऊपर if you want to use the chart. तो गाइस ये हो गया आज का वीडियो जहां पर हमने बात करी RSI के बारे में, एंड I hope इस वीडियो को देखने के बाद अब आप समझ गए कि RSI होता कैसे, कैसे वर्क करता है, ओवरबॉट ओवरसोल्ड एरियाज कौन से हैं, कितने प्रकार के डाइवर्जेंस होते हैं और उनको कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है RSI और कैंडल्स को यहाँ पर मैच करके। अब यही जो चीज़ हमने यहाँ पर वीडियो के अंदर सिखाई है, अब आपको खुद इसको टेस्ट करना है। चीट शीट जो है उसको आप डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा। खुद चार्ट को ओपन करो और ट्राई करो और फाइंड आउट करने की कोशिश करो कितने डाइवर्जेंस आप यहाँ पर फाइंड कर पाते हो। साथ में यहाँ पर आपको वीडियो के नीचे एक सेल्फ टेस्ट का लिंक भी मिल जाएगा, जहां पर आपने जो इस वीडियो के अंदर चीजें सीखी हैं उसी को आप आंसर कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो खुद की नॉलेज के कितना आप यहाँ पर सीख पाए हो। तो आई होप गाइज ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, it always keeps us motivated. बाकी हम जल्दी आएंगे टेक्निकल एनालिसिस बेसिक्स का नेक्स्ट वीडियो लेके, जहां पर हम नेक्स्ट समझेंगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल, जो काफी कूल टूल है और बहुत इंपॉर्टेंट टूल है। तो उसको समझना आप, मतलब उसका तो फिबोनाची का तो रियल वर्ल्ड के अंदर भी बहुत सारी चीजें हैं जहां पर हिंट्स दिए हुए हैं कैसे वो वर्क करता है, तो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मैं वो उसको सिखाऊंगा, लेकिन तब तक ये कोर्स में जो सिखा रहा हूं कुछ भी मिस मत करना, वन बाय वन सारा देखो, सीखो और उसको रिवाइज करो। हर एक चीज काम यहाँ पर आने वाली है, आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी में आपको हेल्प यहाँ पर करेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर गाइस, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.